जान बचाने को लेकर थोड़े बहुत भी सीरियस हैं तो। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के पूर्व अध्यक्ष और देश के जाने माने बड़े डॉक्टर्स में से एक पद्मश्री से सम्मानित डॉक्टर के के अग्रवाल की एक ताज़ा जानकारी आई है जो आपका भ्रम तोड़ देगी। डॉक्टर अग्रवाल ने कल शाम को ही एक वीडियो के ज़रिए जानकारी दी है कि कोरोना हमारे देश में अभी बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। देश में हर तेरहवें चौदह दिन आज की तारीख में कोरोना पॉजिटिव डबल होते जा रहे हैं। किसी भी दिन पहले दिन से ज़्यादा मामले सामने आ रहे हैं। ऐसे में हम ये मान लें कि कोरोना चला गया है तो बिल्कुल गलत होगा। हमारे देश में कोरोना की फ़िलहाल लीनियर रिग्रेशन स्टेज आई है, जो डॉक्टर अग्रवाल बता रहे हैं। इस स्टेज में दो सप्ताह में मामले डबल हो जाते हैं। पीक तब आएगा जब केस स्टेशनरी हो जाएँगे, एक स्टेगनेंट लेवल पे आ जाएँगे और यहाँ से ये कम होने शुरू होंगे। लेकिन डॉक्टर अग्रवाल का कहना है कि पीक से पहले सर्ज भी आएगा, जिसमें हर दो सप्ताह में मामले पाँच गुना, सात गुना या दस गुना तक हो जाएँगे। यह पीक हमारे देश में आना भी बाकी है, जो जून और जुलाई में आएगा। दिल्ली, महाराष्ट्र, तमिलनाडु और गुजरात में सबसे पहले पीक आएगा, जिसमें एक एक दिन में इन प्रदेशों में एक एक हज़ार, दो दो हज़ार मामले आपको देखने को मिलेंगे। जैसा हाल ही में दिल्ली में आपको देखने को मिला कि एक ही दिन में एक हज़ार कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आए और पूरा प्रशासन हिल गया, पूरा हड़कंप मच गया दिल्ली में। डॉक्टर अग्रवाल देश के सबसे बड़े डॉक्टर्स में से एक है मित्रों। उनके मुताबिक हमें बुरा दौर अगले दो महीने में देखना पड़ सकता है। लेकिन दूसरी ओर यूनिवर्सिटी ऑफ़ मिशिगन में बायोस्टैटिस्टिक्स और महामारी रोग विशेषज्ञ, जो कि भारत की रहने वाली हैं, प्रोफेसर भ्रमर मुखर्जी का भारत में कोरोना की स्थिति को लेकर एक ताज़ा शोध सामने आया, जो काफ़ी चर्चा में है। इस शोध का नाम है lockdown effect on COVID 19 spread in India, national data masking state level trends. ये अलग अलग स्टेट्स जो हैं, बीस स्टेट्स पर इन्होंने रिसर्च की है और अपना जो रिसर्च पेपर है वो प्रकाशित हुआ है इनका। इनका ये कहना है कि जुलाई के महीने में छह लाख तीस हज़ार से 21 लाख तक कोरोना पॉजिटिव मामले भारत में आ सकते हैं, जिनकी संख्या आज की तारीख में एक लाख बयासी हज़ार है। मुखर्जी के मुताबिक आर नंबर पहले तीन था भारत में, जो कि अब 1.3 पर पहुँच गया है। ये आर नंबर क्या होता है, इसको देखना ज़रूरी है। इसको बोलते हैं रिप्रोडक्शन नंबर। अगर यह नंबर एक से नीचे होता है तो स्थितियाँ असल रूप में नियंत्रण में होती हैं, जो कि फ़िलहाल पंजाब में देखने को मिल रहा है और पंजाब फ़िलहाल ऐसी स्थिति में आ गया है जहाँ महामारी का खतरा टल सकता है। केरल भी ऐसी स्टेज में आ रहा है और हालात यहाँ पर सुधर रहे हैं। लेकिन हम राजस्थान की बात करें तो आज भी हम देश में पाँचवें नंबर पर आते हैं और स्थितियाँ विकट होने के सीरियल में हम लोग बहुत आगे हैं। ये जो मैंने आपको स्टेट्स बताए हैं, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, दिल्ली, गुजरात, इनमें हालात बिगड़ते जा रहे हैं तो इनके बाद अब राजस्थान का ही नंबर है। दोस्तों, एक बात तो तय है कि 10 से 20 प्रतिशत ही असर हम लोगों ने अभी तक कोरोना का देखा है और हम निश्चिंत हो गए हैं, हम बाजार जाने लग गए हैं। जैसे ही सरकार ने थोड़ी ढील दी है, हम उस ढील के साथ ही पूरे काम अपने करने लगे हैं, लोगों के संपर्क में आने लग गए हैं।
लेकिन याद रखिए, जुलाई महीने में भारी संकट का सामना हमें करना पड़ सकता है। इसलिए आज इस वीडियो में हम आपको आठ वो ज़रूरी बात बता रहे हैं। इनका अगर आपने ध्यान रखा तो पूरी संभावना है कि आप कोरोना महामारी का शिकार नहीं होंगे और आप बच जाएँगे। ये आठों चीज़ें डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद सामने आई हैं और वही हम आपको बताने जा रहे हैं। सबसे पहला और सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाली बात, किसी भी तरह की सर्जरी करवाने से इस कोरोना काल में बचें। मतलब आप कोशिश कीजिए कि जुलाई अगस्त के महीने तक आपको छोटा कोई चीरा भी नहीं लगवाना है, कोई चीर फाड़ नहीं करवानी है किसी भी तरह की, इससे बच के रहना है। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण चीज़, ग्लव्स का इस्तेमाल करें। अगर आप एटीएम से पैसे निकालने जा रहे हैं, बाजार से सब्जी लाने जा रहे हैं, किराना का सामान लाने जा रहे हैं, या आपको ज़रूरी है कि ऑफिस जाना पड़ रहा है और जाना ही पड़ेगा मेरे को किसी काम से, तो 40-50 रुपए में ग्लव्स आ जाते हैं, मेडिकल ग्लव्स, आप उनको लीजिए, उनको उनको पहन के ही निकलिए, बिना उनके मत निकलिए, बिना उनके हाथ मत लगाइए। जैसे ही आप आते हैं वापस, उन ग्लव्स को बड़ी तरीके से आप उनको निकाल के साइड में रख दीजिए, फेंक दीजिए उनको। तीसरी सबसे महत्वपूर्ण चीज़, मास्क अनिवार्य कर दिया है भारत सरकार ने। इसको लगाने में लापरवाही ना करें। अभी देखने में आ रहा है कि लोगों ने मास्क लगाने छोड़ दिए हैं, फ्री हो गए कि कोरोना तो हम तक आएगा नहीं, वो जहां आना था वो आ चुका, अब नहीं आने वाला है, तो इससे बचें। चौथी चीज़, बच्चों को छोटे मोटे इलाज के लिए घर से बाहर ले जाने से बचें। अगर आपको लगता है छोटा बच्चा है, छः महीने, बारह महीने, आठ महीने, पंद्रह महीने का, टीका लगवाना है तो दो तीन महीने आप टाल सकते हैं। डॉक्टर्स कहते हैं कि टीका टाला जा सकता है, दो तीन महीने बाद लगाएंगे तो भी कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। बच्चों को खांसी जुकाम हो गया है, घर पे इलाज करने की कोशिश करें, कोई देसी इलाज से उसका उपाय करें या डॉक्टर से कंसल्ट करके आप घर से ही वो दवाई मैनेज करने की कोशिश करें। पांचवी चीज़ है, इमरजेंसी अगर नहीं है तो मॉल में घूमना, रूटीन में लैब टेस्ट कराना, किसी को लगता है कि मुझे तो पंद्रह दिन बाद शुगर टेस्ट कराना है, बीपी तो मेरे को टेस्ट कराना है, इन सब से बचिए। कम से कम दो महीने के लिए सारे काम छोड़ दीजिए जिनको आप ज़रूरी समझते हैं। आप मॉल में घूमने जा रहे हैं, सिनेमा हॉल खुल गए, आप सिनेमा हॉल में जा रहे हैं, मंदिर खुल गए, आप मंदिर में जा रहे हैं। आप सोचिए अगर दो महीने हमने पूजा पाठ घर पे किए हैं तो आप घर से कर लीजिए, दो महीने और कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। ज़िंदगी बची रहेगी तो हम पूरी ज़िंदगी पूजा पाठ आप कर सकते हैं। छठी चीज़ है, बस स्टॉप पर बैठने से बचें, रुकने से बचें और छूने से बचें, क्योंकि छूने से भी बहुत सारी जगह आपसे पहले कोई वहां पर आया, उसने हाथ लगा दिया, वो इन्फेक्टेड था और आपको पता भी नहीं चला। तो कम्युनिटी स्प्रेडिंग इस समय बहुत ज़्यादा होगी, जिससे आपको अगर बचना है तो बस स्टॉप या सार्वजनिक जो जगह है उनको छूने से, वहां रुकने से, बैठने से बिल्कुल बचें। सातवीं चीज़ है, हाथ लगातार धोते रहें। जितना आप दिन में कोशिश कर सकते हैं, पॉसिबल हो, बीस सेकंड से ज़्यादा तक साबुन मलते रहें और हाथ धोते रहें। और आठवीं चीज़, सबसे बड़ी चीज़, घर पर ही रहें। अगर ज़रूरी नहीं है तो घर के बाहर कदम भी ना रखें। दोस्तों, ज़िंदगी रहेगी तो हम लोग ज़िंदगी पर बहुत सारे काम करेंगे, बढ़िया बढ़िया काम करेंगे, तरक्की करेंगे, ऊंचाइयों पर जाएंगे, लेकिन ज़िंदगी को इस समय बचाना ज़रूरी है। जुलाई तक कोरोना महामारी तबाही मचाने वाली, इस तबाही से खुद को बचाइए, अपने परिवार को बचाइए और ये आठ काम लगातार ध्यान रखते हुए करते रहिए। हम लोग लगातार आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है, चैनल पसंद आ रहा है, तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।